कि अधा लाइक देने के लिए यूज होती है उसमें सामने एक बल्ब होता है एकуск Sic होता है जो की बल्ब को ऊन या आफ करने के लीए होता है और जब कि Olisya के सेल खतेम हो जाते है landUI हरे घर दाल सकता है डार्ट की बैख कुझ यूज हो этल हुआ इसमें से तो दो 1.5 वोल्ट के डी टाइप सेल निकल ले हैं और ये सीरीज में कनेक्टेड है इसका मतलब इनकी वोल्टेज अड़ अब हो जाती है 1.5 प्लस 1.5 थी वोल्ट होता है अब मैं इसको वापिस बंद कर देता हूँ अब मैं टॉर्च के सबसे आगे वाले पार्ट को खुलता हूँ इसमें एक ग्लास का कवर है बल्ब को रप्रोटेक्ट करने के लिए और अंदर एक रिफ्लेक्टर है बल्ब की लाइट को स्प्रेड करने के लिए टॉर्च के मिडल वाले पार्ट को खुलता हूँ इसको खुलने के बाद आपको एक बल्ब दिखाई देगा बल्ब को धीरे से घुमा कर खुल देता हूँ बल्ब में दो टर्मिनल होता है एक सिल्वर कलर का गोल गोल एक टर्मिनल और दूसरा टर्मिनल बल्ब के बेस के टिप पे होता है अब मैं बल्ड के होल्डर को खोल के देखता हूँ बल्ड की बेस की टिप पर जो टर्मिनल होता है वो बल्ड होल्डर के सेंटर में एक कनेक्टर से कनेक्ट हो जाता है और बल्ड का सिल्वर कनेक्टर होल्डर के रिंग को टच करता है होल्डर के दूसरी साइड के सेंट्रल टर्मिनल, सेल के पॉजिटिव टर्मिनल को टच करता है होल्डर का रिंग वाला टर्मिनल, इस कनेक्टर को टच करता है होल्डर की एक और खास बात होती है इसके पीछे वाले पार्ट को दबा कर बल्ब को आगे पीछे कर सकता है तोर्च का ये वाला कनेक्टर स्विच के इस टर्मिनल को टच करता है और स्विच के दूसरे टर्मिनल बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल को टच करता है स्विच को दबाने से सर्किट कंप्लीट होता है और बल्ब जल जाता है स्विच को छोड़ने से बल्ब आफ हो गया अगर बल्ब जादर देर तक जलाना है तो स्विच को दबाकर आगे करिए अब हम लोगों ने टॉर्च के सारे पार्ट को खोल के रख जा है यह है रिफ्ले यह है बैटरी और यह दूसरी बैटरी यह दोनों बैटरी सीरीज में connected होती है और यह है Blackン innov अब मैं इसको एसेंबल करता हूँ सबसे पहले बैटरी को अंदर डालता हूँ अब बैक कवर लगा देता हूँ अब मैं बल्ब होल्डर को लगा देता हूँ अब मैं बल्ब होल्डर में बल्ब फिट कर देता हूँ अब मैं मेडल पीस को लगा देता हूँ और अब मैं रिफ्रेक्टर लगा देता हूँ यह हमारी चॉर्च तयार हो गई और यह जल भी रही है सब्सक्राइब टिंग